Hello friends, welcome to all in Jarvis Campus. आज यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि ये जो साउंड वेव्स है वो longitudinal होते हैं, राइट। अभी ऐसा बोलेंगे कि सर longitudinal वेव्स कैसे पता चलेगा, तो कि यहाँ पे समझते आप लोगों ने ये तो पढ़ के ही है कि ऐसे रीजन जिसमें पार्टिकल्स जो होते हैं वो उसके ऊपर हाई प्रेशर रहता है, यानी कि ज़्यादा कॉम्प्रेस्ड रहते हैं, ऐसे रीजन को हम बोलते थे कंप्रेशन। एंड ऐसा रीजन एंड ऐसा रीजन जहाँ पे जो पार्टिकल्स थे वो ज़्यादा कंप्रेस्ड नहीं होते थे, नॉर्मल से थोड़े ज़्यादा बिखरे हुए रहते थे, राइट। वैसे वैसे जो रीजन्स होते हैं इसको हम बोलते थे रेयरफ्रैक्शन, जहाँ पे प्रेशर बहुत ही लो होता था, राइट। तो आप लोगों ने तो ये पढ़ के ही आए कि जो भी साउंड वेव्स होते हैं उसके जो भी पार्टिकल्स होते हैं उसके particles compression and rarefaction medium में रहते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं कि ये जो वेव्स होती है वो longitudinal है, ऐसा कैसे पता चलेगा? तो कि हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एक समझो कि यहाँ पे एक मीडियम ले लिया है, मीडियम के अंदर यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये जो वेव्स है वो longitudinal एंड यहाँ पे ये जो वेव्स है वहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि compression region and rarefaction region आपको दिख रहा है, राइट। तो यही कारण है यहाँ पे जो पार्टिकल्स होते हैं साउंड वेव्स के अकॉर्डिंग जो पार्टिकल्स होते हैं वो मूव नहीं होते, किसी भी मीडियम के पार्टिकल्स मूव नहीं होते, वो क्या होते, ऑसिलेट होते, यानी कि खुद की जगह पे ही रहते हैं पर थोड़ा सा आगे जाके पीछे चले आते, राइट। यानी कि यहाँ पे ऑसिलेशन होता है पार्टिकल्स का, इसी वजह से हम यहाँ पे बोल पाते हैं कि जो साउंड वेव्स है वो longitudinal है। ऐसे ही एक और साउंड वेव है, ऐसे ही कुछ और वेव्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं ट्रांसवर्स, ऐसे ही कुछ और वेव्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं ट्रांसवर्स वेव्स, जहां पे जो उसके पार्टिकल्स होते हैं वो क्या होते हैं, अप एंड डाउन मूव होते हैं, वो ऑसिलेट नहीं होते हैं, वो क्या होते हैं, अप एंड डाउन मूव होते हैं उसके मीन पार्ट से, यानी कि जहां पे भी वेव पास हो रही है, जहां से वेव पास हो रही है वो पास पाथ के मीन पे से अप एंड डाउन यहाँ पे और जो भी पार्टिकल्स होते हैं वो मूव होते हैं, राइट। यानी कि यहाँ पे ऑसिलेशन जो है वो नहीं होता है। इसी वजह से यहाँ पे हम क्या बोल पाएंगे कि ये जो ट्रांसवर्स वेव है वो longitudinal वेव नहीं है। क्यों? क्योंकि ट्रांसवर्स वेव जो होती है वहां पे particles up and down move होते हैं, किसकी डायरेक्शन में, तो कि जो पाथ होता है उसका, उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वो अप एंड डाउन होते हैं। यहाँ पे इसका सिंपल से एक एग्जांपल लेना चाहे तो कोई पाउंड के अंदर आप अगर कोई पेबल डालते हैं तो वहां पे जो मूवमेंट मिलती है आपको, यानी कि वहां पे जो भी वेव्स मिलती है वो कैसी अप एंड डाउन होती, राइट। तो यही बात है कि हमारा जो साउंड वेव्स है वो क्या है, longitudinal वेव्स बोला जाता है। Thank you.